Everyone, welcome back to my channel Toshi's buzz. Friends, title से आप समझ ही गए होंगे तो आज का जो वीडियो है वो है salwar suit material haul. मैंने मीशो से परचेज़ किए हैं सारे सूट, तो मैं वही आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि ये मुझे किस तरह के रिसीव हुए हैं। सारे ही सूट अंडर 500 हैं, तो डेफिनेटली आप इन्हें परचेज़ तो कर ही सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको यहाँ पर काफ़ी सारे अफोर्डेबल प्राइस में रिव्यूज़ हॉल वीडियो देखने को मिलते रहते हैं, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो चलिए फिर वीडियो को पहले बात करते हैं ये सूट की।
तो सबको शुरू।
ये है बेज कलर में और इसका जो प्रिंट है वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। आप देख सकते हैं इसका प्रिंट, डांस करती हुई लेडी बनी हुई है इस पर और ये बटन्स दिए गए हैं आपकी नेक लाइन की डिटेलिंग के लिए, जो कि काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहे हैं। तो देखिए आप देख सकते हैं ये है इसकी नेक की डिटेलिंग। आप अपना नेक यहाँ पे बनवा सकते हैं और ये नेक के लिए डिटेलिंग दी गई है और ये पूरा मटेरियल इस तरह के का है। विथ और लेंथ इसकी जितनी होनी चाहिए वो दी गई है इसमें और पूरा ही मटेरियल इस तरह का है ये, आप देख सकते हैं। नीचे इसमें ये बॉर्डर दिया गया है और बैक साइड में भी ये पूरा इसी तरीके का है प्रिंट। प्रिंट बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। और फैब्रिक की बात करें तो फैब्रिक भी इसका कॉटन में है, खादी कॉटन है ये, तो काफ़ी ज़्यादा समर के लिए बढ़िया है और इसका प्रिंट अच्छा है, तो डेफिनेटली आप इसे परचेज़ भी कर सकते हैं। अंडर 500 है। सभी प्रोडक्ट के कोड्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप वहां से परचेज़ कर सकते हैं। बात करते हैं इसकी सलवार की, तो सलवार के लिए प्लेन फैब्रिक दिया गया है इस तरीके का, तो इससे आप अपनी पैंट बनवा सकते हैं, प्लाजो बनवा सकते हैं। अगर आपको सलवार पसंद है तो आप सलवार बनवा सकते हैं। बात करते हैं इसके दुपट्टे की, तो दुपट्टा को इसका कुछ इस तरीके का दिया गया है। दुपट्टे पर भी ये एम्ब्रॉयडरी है थ्रेड से, डबल शेड में दुपट्टा दिया गया है इस तरीके से इसमें ये शेड दिया गया है, ब्लू एंड लेमन कलर है इसमें, देख सकते हैं आप इस तरीके से शेडेड दुपट्टा है जो कि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है।
फैब्रिक इसका सिफॉन है, दुपट्टा भी काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है, सूट भी काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है और प्राइस अफोर्डेबल है, अंडर 500 है, तो आपको इसे परचेज़ कर लेना चाहिए क्योंकि काफ़ी ज़्यादा अच्छा सूट मटेरियल है ये। और स्टिच होने के बाद ये जो नेक्स्ट सूट है वो है ये स्काई ब्लू कलर में।
हमारा बहुत ज़्यादा
कलर कॉम्बिनेशन काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है इसका भी। और ये कुछ इस तरह की एम्ब्रॉयडरी की गई है इस पर, फॉइल मिरर लगे हुए हैं यहाँ पर और थ्रेड वर्क से एम्ब्रॉयडरी है, देख सकते हैं आप। नीचे इसमें इस तरह की पाइपिंग दी गई है। बात करें इसके सलवार की, तो सलवार के लिए इस तरह का प्रिंटेड कपड़ा है, बाकी इसमें कोई एम्ब्रॉयडरी नहीं है, कोई भी इसमें लेस वगैरह नहीं है, प्रिंटेड कपड़ा है सलवार के लिए इस तरीके का। और जो हमारा कुर्ता है वो बैक से पूरा प्लेन आएगा, पूरा कुर्ता प्लेन आएगा बैक से, और फ्रंट पे ये एम्ब्रॉयडरी दी गई है। भी कुछ इस तरीके से आएगा। सिफॉन फैब्रिक में दुपट्टा है, कोई एम्ब्रॉयडरी कोई लेस वगैरह कुछ नहीं है, प्लेन दुपट्टा है प्रिंटेड। जो सलवार पर प्रिंट किया गया है वही प्रिंट दुपट्टे पर किया गया है। काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, समर के लिए बहुत अच्छा है। आगे काफ़ी सारे फेस्टिवल आने वाले हैं, दुर्गा पूजा, नवरात्रि, दिवाली, तो उसके लिए भी आपके लिए बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल हैं ये और बहुत ही ज़्यादा सुंदर भी लगेंगे स्टिच होने के बाद। तो डेफिनेटली वो है ये मैजेंटा कलर में, काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहा है पीस।
कुर्ता है अपने पर।
ये नेक के लिए डिटेलिंग दी गई है, जरी वर्क किया गया है इस पर, आप देख सकते हैं जरी से ये फ्लावर्स बने हुए हैं और पूरा सूट इस तरीके से जाएगा। और बॉटम में इसके ये लेस लगी हुई है कुर्ते के। इतना फैब्रिक ये फ्रंट में दिया गया है फ्रंट पार्ट के लिए, नीचे ये लेस है और बैक साइड में पूरा प्लेन आएगा कुर्ता, इसके लिए प्लेन फैब्रिक है। और ये इधर ये स्लीव्स के लिए दिया गया है, इसमें आप अपनी स्लीव्स निकलवा सकते हैं। ये जो फैब्रिक है क्रीम कलर का, ये सलवार के लिए, आप इसकी पैंट, प्लाजो, सलवार कुछ भी बनवा सकते हैं। और इसके साथ में एक ये इसकी इनर के लिए भी आया है। आपको कुर्ते में इनर लगेगी क्योंकि कुर्ता काफ़ी ज़्यादा हल्का है, सिल्क फैब्रिक में है, तो उसकी इनर के लिए भी फैब्रिक आया। आपको अलग से फैब्रिक परचेज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है, इनर के लिए भी फैब्रिक है और ये सलवार के लिए फैब्रिक। तो कुर्ता का एकदम से पार्टी वियर है, festive वियर है। ये कॉटन में नहीं है, ये सिल्क में है कुर्ता और, और फेस्टिवल्स के लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, तो आप इसे भी परचेज़ कर सकते हैं। दुपट्टे की बात, दुपट्टा कुछ इस तरीके का है, इसमें ये चारों तरफ लेस लगी हुई है और ये इस तरीके की इसमें एम्ब्रॉयडरी की गई है। काफ़ी नीट एंड क्लीन एम्ब्रॉयडरी है। दुपट्टे पर चारों तरफ ये टेजल्स लगे हुए हैं चारों कोनों पे, और पूरा दुपट्टा इस तरीके से जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहा है। के साथ भी इसे मिक्स एंड मैच कर सकते हैं, उसके साथ भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। बेज कलर में है ये, और जो हमारा कुर्ता है वो मैजेंटा कलर में, तो कलर कॉम्बिनेशन भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, फेस्टिवल्स के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, तो आप इसे भी परचेज़ कर लीजिए।
हमारा जो नेक्स्ट
कुर्ता है वो है ये येलो कलर में, ये इसकी नेक के लिए डिटेलिंग की गई है और इस पर ये कुछ इस तरीके की एम्ब्रॉयडरी है। ये फ्लावर्स बने हुए हैं, पूरे ही कुर्ते पर एम्ब्रॉयडरी की गई है ये, और बॉटम में कुछ इस तरीके से है। साइड में पूरा कुर्ता प्लेन आएगा, आप देख सकते हैं। और इसकी सलवार के लिए रेड कलर का फैब्रिक दिया गया है। ये रेड कलर का है, आपको लाइट की वजह से कुछ पिंक दिखाई दे रहा है, बट ये रेड कलर में है। ये पूरा सूट कॉटन में है, तो फैब्रिक काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। कलर भी फेस्टिवल्स के लिए अच्छा है, येलो कलर बहुत अच्छा रहता है फेस्टिवल्स के लिए, तो ये भी मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में है ये कुर्ता। बात करें इसके दुपट्टे की, तो इसका जो दुपट्टा है वो काफ़ी ज़्यादा सुंदर मुझे लगा। वो इस तरीके से लेस वर्क है इस पर, आप देख सकते हैं। इस तरीके से दुपट्टा शुरू होता है, फिर इसमें येलो एंड रेड का कॉम्बिनेशन है, फिर ये रेड कलर शुरू हो जाता है, पूरा दुपट्टा इस तरीके से रेड में जाएगा और फिर इधर ये फिर से येलो में आएगा। तो ये भी दुपट्टा बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा है। सूट का जो लुक है वो दुपट्टे के साथ और ज़्यादा अच्छा आने वाला है। आप इसे पैंट के साथ, प्लाजो के साथ स्टिच करवाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगेगा। दुपट्टा तो बहुत ज़्यादा ही सुंदर है, फेस्टिवल्स के लिए तो बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो आप इसे परचेज़ कर लीजिए। और आप इसे स्टिच कराने के बाद जब आप इसे नव नवरात्रि में पहनेंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छा लुक आएगा। तो सारे ही जो ड्रेस मटेरियल हैं वो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छे लगे, किसी में कोई भी कंप्रोमाइज़ नहीं किया गया, सभी का फैब्रिक बहुत अच्छा है।
ये जो बाकी मैंने जो दिखाए थे वो सारे कॉटन में हैं, बस वो पिंक वाला जो है मैजेंटा कलर में वो सिल्क में है, बाकी सारे कॉटन में हैं। तो मेरी जो इंस्टाग्राम आईडी है वो है toshisbuzz, आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए bye bye and take care.